स्वागत है आप सभी का दोस्तों आपके अपने चानल स्टड़ी विस्वाती में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे DLA या BTC प्रथम समेस्टर 2015 के क्वेशन पेपर को लेकर के जो कि आपका सश्टम प्रश्ण पत्र हिंदी सिक्षड से सम्बंदित है यनि यह आपका पेपर 6 है हिंदी सिक्षड हिंदी का पेपर है इसके प्रीवेस वीडियो की बात की जाया तो मैंने हिंदी सिक्षड से ही आपका 2018, 2017, 2016 का जो फर्स टाइम और सेकेंड टाइम हुआ था उन सभी क्वेशन पेपर को बता दिया है साथी आपका पेपर 1, पेपर 2, SST यानि सामाजिक अध्यन, विज्ञान और कम्प्यूटर ये सभी आपके क्वेशन पेपर प्रोवाइट करा दिये गए हैं तो अगर आप DLA, DLA, BTC प्रत्रम समेश्टर में हैं और आपको सभी क्वेशन पेपर देखने हैं DLA टफा समेश्टर से रिलेटेड जितने भी प्रीविएस येर के हैं तो इसके लिए आप हमारे चैनल की प्लेइलिस्ट को चेक कर सकते हैं वहाँ पर आपको सभी येर के क्वेशन पेपर देखने को मिल जाएंगे जिसे देखकर कि आप अपने एक्जाम की प्रिप्रेशन कर सकते हैं ठीक है मैंने हर एक वीडियो में बताया है कि आपके एक्जाम के लिए प्रीविएस येर के क्वेशन पेपर बहुत ही इंपोर्टन है क्योंकि आपके जितने भी क्वेशन पूछे जाते हैं वो रेपिटेटिव ही रहते हैं आपके एक्जाम में तो आप क्वेशन पेपर जरूर पढ़ करके जाएं चले दोस्तों हम शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को यहां पर आपका यह सश्टम प्रेशन पत्र है हिंदी सिक्षण समय अगर बात की जाए इस पेपर के लिए तो आपको एक घंटी का समय दिया जाएगा साथी पुडांक यानि टोटल मार्क्स की बात की जाए तो 25 मार्क्स का आपका पेपर रहेगा साथी टोटल क्वेशनों की बात की जाए तो 18 यानि 18 वेशन आपको इस पेपर में देखने को मिलेंगे यहां पर हम सबसे पहले निर्देश यानि इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं निर्देश में दिया है सभी प्रश् आप प्रश्नों के उत्तर लगवकती शब्दों में और लगुतरि प्रश्नों के उत्तरलगवकी 50 शब्दों में लिखना है तो यहां पर आप चांप्यसी कि ऑक पर दहां को देखने हैं दिखसरा और चली हम देखेंगे सबसे हमने उसकी प्रशनी या वह स्टोनिच्टि कहते हैं तो यह आपकी टोटल 5 question देखने को मिलेंगे इच question आपका 1 marks का रहेगा यहाँ पर 1st question दिया है रस स्वर कौन नहीं है इसमें पहला option है छोटा second option है छोटी E third option है छोटा O और fourth option है बड़ा A तो इसमें जो correct होगा वो आपको उचाट करके अपने उतर पुस्तिका में answer लिखना होगा ठीक है उसके बाद आपका second question है यारालावा वंजन कहलाते हैं पहला option है उश्म second option है अंतस्थ third option है सयूक्त और fourth option है दूई गुड question number three है दूई जी शब्द का अर्थ है पहला आपका option है ब्रामःड second option है दात third option है पच्छी और fourth option है इन में से कोई नहीं उसके बाद question number four है लिपी विकास का प्रथम सोपान है पहला आपका option है चित्र लिपी second option है वंड लिपी third option है अक्षर लिपी और fourth option है इन में से कोई नहीं question number five है जंगम का विलोम शब्द है पहला option है पुष्ट, second option है यह थावर, third option है स्थिर और fourth option है पूंड तो यहाँ पर आप देख पारें इन सभी के उत्तर भी दिये हैं ठीक है तो आप इन सब को उत्तर के साथ देख सकते हैं और अगर बात की जाए इन सभी questions की तो आप देख पारें अगर आपने previous year के question paper देखा हो तो सभी में से एक एक आपको देखने को मिलेगा यह सभी previous year यह तो 2017 का है आप देख पारें ठीक है और यह यार अलावा यह भी मैंने बताया था कल के वीडियो में तो यह सभी question आप दे देखेंगे अती लगूत रिप्रश्न यानि very short type questions यह total आपके six questions रहेंगे इस question one marks का रहेगा शब्दो की सीमा यानि total words आपके 30 बताये गये हैं पर आप उससे कम भी लिख सकते हैं जैसा कि इसमें six number का question है अक्षा समूं का दूसरा नाम क्या है तो स्रिप आपको नाम लिख question के दो गुड लिखें question number nine है भाषा शिक्षड या सिक्षक के चार प्रमुक कौशल कौन कौन से हैं तो यह भी आपका repetitive है यह सारे लाइन से आप देख पा रहे हैं question number seven eight or nine question number 10 भी आपका repetitive है शुत्र लेग का क्या उद्देश है question number 11 है अनभीग और मुक्त का क्रमशा विलो शब्द लिखिए तो यहां पर बात हो गई आपके very short type questions को लेकर के जो की six थे each question one marks का था उसकी बात है लगूत री प्रेशन यानी short type questions short type questions की बात की जाए तो total आपके seven questions आपको देखने को मिलेंगे इस question two marks का रहेगा शब्दो की सीमा 50 words बताई गई है ठीक है आप कम करके भी लिख सकते हैं अगर आपके पास समय कम है तो यहां पर question number 12 देखेंगे वाचन की प्रकृतिस पष्ट कीजिए question number 13 है वीराम चुन्ह का क्या अभिप्टाय है आगे है question number 14 लेखन कला को कुशल बनाने में सुले के महातुप पर प्रकास डालिए question number 15 है आचरी कलिपी से आप क्या समझते है question number 16 है पूड विराम यवं अल्प विराम में अंतर इस्पष्ट कीजिए question number 17 है अशुद चारड के किनी 5 कारणों का उल question जो की total आपके 7 थे question to marks का था आप इन question को जरूर पढ़ें आपके exam के लिए बहुत ही important होने वाले हैं इस अभी आपके repetitive question ही है ठीक है तो उमीद है दोस्तों आप सभी को हमारा यह वीडियो पसंद आया हूँ अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो प्लीस हमा करना शेयर करना और comment करना ना भूलें comment के माध्यम से आपके जो भी प्रेश्ट है आपके जो भी सुझाव है वो दे सकते हैं आपके comment का reply किया जाता है तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपने एक next वीडियो में एक नए topic के साथ तक तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन minivas thank you friends keep watching and share to others thank you